हाई जी दोस्तों कैसे हैं सब दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ICGate पे ADCode कैसे registration करते हैं और कौन-कौन से documents हमें चाहिए होते हैं और documents कैसे upload करते हैं हम ICGate की site पर तो दोस्तों यह video आपके लिए बहुत useful होने वाली है दोस्तों तो दोस्तों ICGate की site हम open करेंगे आप Chrome में आप ICGate लिखेंगे और यह सर्च करेंगे और हमने open कर लिया ICGate की site दोस्तों documents अपलोड करने के लिए आपको सबसे पहले इसमें जाना होगा digital signature डिजिटल signature पर आप click करेंगे दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ AD code registration के लिए आपको digital signature की जरूरत होती है और जो कि आप अपने CA से भी बनवा सकते हैं या किसी अधर आप गरग associate से बनवा सकते हैं और आपको जो digital signature चाहिए होगा DSE चाहिए होगा वो class 3 का होना compulsory है दोस्तों सबसे first इसमें जो column आ रहा है इसमें हम click करेंगे इसमें आ रहा है दोस्तों encode signature आई इसमें देखो second number पे आ रहा है PDF file signing इसमें हम click करेंगे दोस्तों इसमें क्लिक करने के बाद में sign PDF file आ रहा है और sign file पे हम click करेंगे इसमें रहा है दोस्तों enable to connect to encode PKI component दोस्तों यह आपको मैं बता देता हूँ इसमें अभी digital signature हमने लगाया नहीं है और दोस्तों AD code registration के लिए एक आपको जावा आपको install करना होगा अपने system में और जावा की जो setting है मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा दोस्तों क्या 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 आपको कैसे कैसे करना है दोस्तों अब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपको AD code registration के लिए कौन कौन से डोकुमेंट चीए आप दोस्तों डोकुमेंट सबसे पहले रेडी कीजिए उसके बाद मैं मैं आपको बताऊंगा इसमें हम कैसे वो submit करेंगे कैसे हम upload करेंगे documents दोस्तों इसके लिए आप digital signature भी अपना ready रखें और documents मैं आपको बताता हूँ कौन सा आपको ready करने है और इसमें आपको जो java install करना है उसकी भी मैं आपको setting बताऊंगा कैसी कैसे करनी है दोस्तों घबराने की कोई जड़त नहीं है AD code registration करना बहुत ही simple है IC gate registration में थोड़ा time लगता है लेकिन AD code में इतना time में लगता है एक से डेड़ गंटे का time होता है दोस्तों पूरा procedure बता रहा हूँ दोस्तों Java के साथ Java का भी मैं बताऊंगा आपको कैसे install करना है और क्या क्या procedure क्या क्या setting करनी होती है दोस्तों Java की setting होने के बाद में digital signature इसमें connect होने के बाद में आपको ये file ये जो error आ रहा है ये आपको so नहीं होगा उसके बाद में आपका आएगा PKI install इंस्टॉल हो रहा है इंस्टॉलिंग आएगा उसके बाद में आप sign PDF file पे click करेंगे उसके बाद में आप documents जो है आप upload कर सकते हैं दोस्तों मैं documents बता रहा हूँ आपको कौन कौन से documents चाहिए documents आप ready कर लीजिए नमस्कर दोस्तों इसमें आपको सबसे first number पे IC की copy, input export, GST site packet और proprietary या director का other card और उसके साथ pen card और current account का आपको cancel check और address proof में आप दिखा सकते हैं आप अपना pen card या electricity bill या अपना telephone bill और इसके साथ में है mobile number आप एक mobile number भी बताएंगे जो की registration करना है उसमें और उसके साथ में आप अपनी company की mail ID दोस्तों ये सारी चीजें चाहिए होती है documents for AD code registration registration के लिए आपको ये सारी documents ready करने होंगे जो भी documents होगा उस पे आप sign and stamp करेंगे इसमें आप आधार card और pen card पे only sign ही करेंगे और जितने भी documents हैं आप उसमें जो है आप sign and stamp करेंगे address proof में आप ये आपके पास में electricity बिल नहीं है या telephone बिल नहीं है तो आप rent agreement भी लगा सकते हैं तो दोस्तों ये सारी documents आपको ready करने होंगे AD code registration के लिए करेंगे